असलाम उलेकुम वरह्मतुल्लाई वरकातू तो मेरे प्यारे बच्चों हमने सबक नंबर एक अपना कंप्लीट कर लिया है अब हम अपना सबक नंबर दो पढ़ेंगे सबक नंबर दो क्या है नजम बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्हीम अलफाज और तरजमाई इन्होंने वर्ड नहीं यहाँ पर पहले ही दे रखे हैं सबक में ताके हम यह पढ़ें सबक तो हमें पता चल जा है कौन से लफ़ के क्या माइना है आला बुलंद यानि उचा आला किसे कहते हैं बुलंद और उचे को मौला मालिक को दोस्त को मौला मालिक दोस्त आका मालिक और सरदार आका किसे कहते हैं मालिक और सरदार को खुद्रत ताकत रह्मत महरबानी ठीक है आला बुलंद यानि उचा मौला मालिक यानि दोस्त आका मालिक और सरदार गुद्रत, ताकत, रह्मत, महर्बानी स्भसे आला अला है सबसे निब्लंद, सबसे उच्छा लाह है सबका मौला लाला है सबकी दूाएं सुनता है रह्मत वाला अल्ला है, महर्बानी करने वाला है उसके बराबर कोई नहीं, सक्का आखा अल्ला है कौन है मेरा उसके सिवा, मेरा सहारा अल्ला है कौन है मेरा उसके सिवा, मेरा सहारा अल्ला है यह हमारा कम्प्लेट हो गया चलो सवालात भी कर लेते हैं दौाएं कौन सुनता है दौाएं आला के मायने बताओ सक्से आला आला है यानि सक्से बुलंद आला है तो आला के मायने बुलंद खुदत वाला कौन है खुदत वाला आला है मौला का मतलब क्या है मौला का मतलब मालिक दोस्त रहमत वाला कौन है रहमत वाला आला है आका किसक कोई नहीं रह्मत के मांद हैं ने महरबानी उस्पियार तरी कि स्यात कर लीजेगा अब हम पढ़ेंगे सबख नंबर ती नेक्स्ट वीडियो में इच्छी लगी हो तो आगई शेयर करेगा ठीक है वो सबब को अच्छी तरी के स्याद कर येगा और इसी तरह मारे साथ बने रहीएगा तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में आवे के सबक के साथ जबते के अल्दा आफिस असलाम हो लिए